राजिस्थान के चीपा बडोद थाना परिसर में थाना धिकारी कल्यार सिंग चोधरी की अध्यक्षिता में सीएलजी सदस्यों के साथ कानून व्यवस्था और आपस में भायचारा बनाई रखने तथा शांती सोहार्द कायम रखने को लेकर बैठा कायोजित हुए जिसमें राजिस्थान मिशन 2030 को लेकर सभी सीएलजी सदस्यों सुरक्षा स्खियों और ग्राम रख्षकों से मिशन 2030 को लेकर अलग-अलग सुजाव मांगे गए इस दोरान CLG सदस्यों ने अपने अपने विचार भी रखे और चीपा बडोद पुलिस थानाधिकारी कल्यान सिंग चौधरी वा ASI नंद सिंग हाडा में सभी CLG सदस्यों को सुझाव फाम भरने के लिए दिये ताकि अपने अपने सुझाव साज़ा कर सके इस दोरान बैठक में राजस्थान सरकार द्वारा कराई जा रहे फेस टू फेस सर्वे का प्रपत्र दिया गया जिसमें राजस्थान को देश में नमर एक राज्य बनाने संबंदित सुझाव मांगे गए हैं कैसे क्या सुधार किये जाएंगे पैठक में पूर्व सर्पंच, गजेंद्र जैन, यूसुफ भाई, मती उर्रह्मान, अजहर खान, अनीस, कुलदीप सिंग, सिरोहिया, ननन गोयल, सहित, अन्य जन उपस्थित रहें आगामी त्योहारों को लेकर शांती व्यवस्था अतिक्रमर हटाने सहित, विबेर्न विशियों पर भी चर्चा की गई देखती रहें, डीवी भारती समचार, नजर हर खबर पर